मध्य प्रदेश के सियासी रण में सत्तारूढ़ पार्टी बीजेपी और कांग्रेस ने अपने अपने मोहरे पूरी तरह से सजा दिए। सूबे की 230 विधानसभा सीटों में से बीजेपी ने 228 उम्मीदवारों की सूची जारी की, जबकि कांग्रेस ने दो सौ उनतीस पर उम्मीदवार घोषित किए। एक तरफ राज्य में अपनी सत्ता बचाए रखने के लिए बीजेपी मैदान में ताल ठोक रही है तो दूसरी ओर कांग्रेस सरकार गठन की कवायद में है। सूबे की सियासी जंग में तीन सीटें ऐसी है जिन पर पेच फंसा हुआ है। इनमें से केवल एक सीट पर कांग्रेस ने उम्मीदवार नहीं उतारा है, बाकी दो पर तो उतार दिए हैं, लेकिन बीजेपी ने इन तीन सीटों में से दो पर अभी तक उम्मीदवार नहीं उतारे। विदिशा सीट, राज्य की विदिशा सीट बेहद खास है। बीजेपी ने यहां से अभी तक उम्मीदवार की घोषणा नहीं की है, जबकि कांग्रेस ने यहां से मौजूदा विधायक शशांक भार्गव को टिकट दिया। मध्य प्रदेश के रण में गुना विधानसभा सीट भी बहुत खास है, क्योंकि यह अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीट है। कांग्रेस ने यहां पहले ही अपने सैनिक पंकज कनेरिया को मैदान में उतार दिया, जबकि यहां से बीजेपी ने अभी तक उम्मीदवार के नाम का ऐलान नहीं किया। खास बात यह है कि 2018 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी के टिकट पर गोपीलाल जाटव ने यहां चुनाव जीता था। राज्य में जो तीसरी विधानसभा सीट सबसे खास है वह बैतूल जिले की आमला सीट है। बंगाली भाषा में आमला का मतलब नौकरशाह होता है और इस सीट का भी संबंध राज्य सरकार में एक सीनियर अधिकारी से है। दरअसल यहां से बीजेपी ने डॉक्टर योगेश पंडाग्रे को टिकट दे दिया है, क्योंकि वह यहां से मौजूदा विधायक है। यह सीट भी अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। इस सीट पर कांग्रेस की ओर से निशा बांगरे के चुनावी मैदान में उतारने की चर्चा है। वह मध्य प्रदेश सरकार में अधिकारी है। उन्होंने अपना इस्तीफा भी दे डाला है, लेकिन सरकार ने उनका इस्तीफा मंजूर नहीं किया, इसीलिए फिलहाल इस सीट पर भी पेच फंसा हुआ है। आपको बता दें कि कांग्रेस ने दो बार दो सौ उनतीस उम्मीदवारों की घोषणा की। दूसरी लिस्ट में पार्टी ने तीन उम्मीदवार भी बदले, जबकि बीजेपी ने पांच बार सूची जारी कर 228 उम्मीदवारों की घोषणा की। इनमें से सड़सठ मौजूदा विधायकों में से सैंतीस को टिकट दिया गया। इनमें तीन मंत्री है, बाकी लोगों का टिकट काटा है, जिसकी वजह से सूबे की सियासत में विद्रोह भड़का हुआ है। कांग्रेस में भी टिकट नहीं मिलने से उम्मीदवारों में भारी नाराजगी है और लगातार विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। ऐसे में चुनावी रण में दोनों पार्टियों एक तरफ एक दूसरे के सामने तलवारें खींचकर खड़ी है, तो दूसरी ओर पार्टी के अंदर खाने भी विद्रोह से निपटना बड़ी चुनौती बनी हुई है।